नमस्कार, आप देख रहे हैं Vistaar News और मैं हूं आपके साथ अंचल शुक्ला। Vistaar News के खास चुनावी कार्यक्रम लोकसभा में आप सभी का स्वागत है। और आज Vistaar News की टीम पहुंची है टीकमगढ़ लोकसभा क्षेत्र में, जहां हम जानेंगे जनता के मन की बात, किन मुद्दों पर इस बार टीकमगढ़ की जनता वोट करने जा रही है। लेकिन पहले आपसे रूबरू करा देते हैं अपने जो अतिथि हैं, गौरव शर्मा जी हैं Congress से, अभिषेक खरे जी हैं भारतीय जनता पार्टी से और राजेंद्र अधोर्य जी हैं वरिष्ठ पत्रकार हैं। तो सबसे पहले उन्हीं के पास चलते हैं और समझते हैं टीकमगढ़ की सियासी पृष्ठभूमि क्या है और कैसी रही है, भारतीय जनता पार्टी का गढ़ बन चुकी है अब। बहुत स्वागत है आपका Vistaar News में।
टीकमगढ़ लोकसभा क्षेत्र जो है 2008 में गठित हुआ था और ये चुनाव जो हो रहा है ये मुद्दा विहीन चुनाव है। इस चुनाव में कोई मुद्दे नहीं हैं। भाजपा मोदी जी के चेहरे के ऊपर वोट मांग रही है और उसके लिए जो है वो जन जन तक, गांव-गांव तक पहुंच रही है, अपनी बात पहुंचा रही है। Congress के पार्टी का जो मैनिफेस्टो है, राहुल गांधी का, खड़गे साहब का, कांग्रेसी लोग जो है और Congress के जो दो विधायक हैं वो उन सब बातों को लेके जनता के बीच में पहुंच रहे हैं, लेकिन वो जनता के दिल में वो बात घोल के पिला नहीं पा रहे कि मैं इन मुद्दों के आधार के ऊपर चुनाव जीतने के बाद ये करूंगा वो करूंगा। वो बात जो है वो जनता पूरी तरह से अंदर समा नहीं, समाहित नहीं कर पा रही है। इस वजह से ये मुद्दा विहीन चुनाव है। वैसे मुद्दे टीकमगढ़ के ये हैं कि ये टीकमगढ़ सन बावन से लेके आज तक जो है यहाँ पे चुनाव होते आए हैं। राजाशाही के समय से मध्य प्रदेश के बाद मध्य प्रदेश बना, मध्य प्रदेश से लेके अभी तक जो लोकसभा के चुनाव हुए उसमें जो मुद्दे थे, इस बार वो मुद्दे सब के सब रोटी, कपड़ा, मकान, रोजगार, दुकान, मकान, इन सब के लिए जो है वो ये मुद्दे हुआ करते थे। इस बार जो है वो कोई मुद्दा जो है वो आम आदमी, यहाँ का जो मुख्य है अस्सी परसेंट जो मतदाता है उसमें से जो है वो बीस पच्चीस परसेंट मतदाता इन दिनों पलायन कर जाता है और पलायन करने के बाद ये दिल्ली, कश्मीर, हरियाणा, पंजाब, दुनिया भर में जो है वो चला जाता है, मजदूरी करता है।
पलायन बड़ा मुद्दा है यहाँ।
पलायन यहाँ का सबसे बड़ा मुद्दा है और पलायन के अभाव में, और पलायन वो वर्ग करता है जो गरीब है।
जो अहिरवार समाज का है और दूसरे समाजों के लोग जो हैं,
मोदी जी की गारंटी उन तक नहीं पहुंच रही है क्या?
मोदी की गारंटी तो पहुंच रही है, लेकिन अगर पहुंच गई होती उन तक तो पलायन नहीं करते।
पलायन नहीं करते, मुद्दा विहीन चुनाव है ऐसा कह रहे हैं वरिष्ठ पत्रकार हैं, आप ही के जिले के, उमा भारती का गृह जिला भी है, बड़े नेता टीकमगढ़ ने दिए हैं और लगातार वीरेंद्र खटीक यहां से सांसद भी हैं। क्यों Congress सेध नहीं लगा पा रही है भारतीय जनता पार्टी के किले को?
सबसे पहले मैं Congress और अपनी ओर से आपके न्यूज़ चैनल और आप सभी का टीकमगढ़ में स्वागत, वंदन और अभिनंदन करता हूं। ऐसा कहना बिल्कुल गलत है कि टीकमगढ़ में Congress कमज़ोर है या सेंध नहीं लगा पा रही है। अभी 2023 के विधानसभा चुनाव में तीन की तीन सीटें टीकमगढ़ जिले में Congress जीती और ये बात बिल्कुल सही है कि भाजपा केवल मोदी जी के चेहरे के नाम पर चुनाव लड़ रही है, जबकि हमारे जो प्रत्याशी हैं भैया पंकज अहिरवार, वो चवालीस वर्षीय युवा एक प्रत्याशी हमारी पार्टी ने दिए हैं। और पिछले कई चुनावों में जो यहाँ टीकमगढ़ में प्रमुख मुद्दा रहा है, उसको जनता को भ्रमित करके उसके नाम पर वोट ले लेकर बार बार भाजपा चुनाव जीतती आ रही है, वो है मेडिकल कॉलेज का मुद्दा। आज भी एक ईंट मेडिकल कॉलेज के नाम पर टीकमगढ़ में नहीं रखी गई है। तीन बल्कि दो तीन चुनाव उसके नाम पर लड़े जा चुके हैं। पलायन, जैसा कि राजेंद्र दादा जी ने बताया, एक बहुत ही बड़ा और प्रमुख मुद्दा टीकमगढ़ जिले में आज भी बना हुआ है और गरीब कमजोर तबका आज भी टीकमगढ़ में उपलब्ध नहीं है। इसका असर अभी आने वाले दिनों में वोटिंग में भी देखने को मिल जाएगा। भाजपा केवल मोदी जी के नाम पर चुनाव लड़ रही है, इनके पास कुछ नहीं है। स्वास्थ्य सेवाओं में हमारा टीकमगढ़ जर्जर है। मेडिकल कॉलेज के नाम पर यहाँ पर तीन से चार बार भूमि पूजन, जमीन आवंटन, जाने क्या क्या हो चुका है, धरातल पर कुछ भी नहीं।
अंत्योदय को मुख्य धारा से जोड़ने की बात लगातार भारतीय जनता पार्टी करती है, फिर वो क्यों पलायन कर रहे हैं?
अभी आपने दादा को भी सुना और Congress के मित्र को भी सुना, गौरव को। आपने इस बात पर गौर किया हुआ कि दोनों लोगों की ये स्वीकारोक्ति है कि मोदी जी के चेहरे पे चुनाव लड़ा जा रहा है। यानी कि विवेकानंद जी ने लिखा था कि एक समय एक स्टेज आती है कि जो कोई काम करता है उसका स्वीकारता समाज में स्वीकारता होती है, तो वो स्वीकारता भारतीय जनता पार्टी की और माननीय मोदी जी की हो गई है। उस स्वीकारता के कारण मुद्दा विहीन चुनाव इसलिए है क्योंकि Congress ने कभी कोई काम नहीं किया, इसलिए उनके पास मुद्दा नहीं है। भारतीय जनता पार्टी ने ही विकास करके काम करके दिखाया है। अब रही पलायन की बात, पलायन हम यदि कहें है, स्वीकार है कि कुछ हिस्से में पलायन है, लेकिन पलायन रोकने का जो तौर और तरीका है वो भारतीय जनता पार्टी ने अपनाया है। अस्सी परसेंट जो आबादी हमारे क्षेत्र की है वो किसान है। किसान को सशक्त करने का प्रयास केवल भाजपा ने ही किया है। नारा गरीबी हटाओ का Congress ने दिया, लेकिन गरीबों को सशक्त करने का प्रयास केवल भाजपा ने किया। आप उठा के देख लीजिए, पहले साठ सालों में कितने आवास दे दिए आपने, चार हजार आवास है पूरे देश में Congress के समय, चार करोड़ आवास दिए हैं।
चार करोड़ आवास भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने देश में दिए हैं और तीन करोड़ की घोषणा फिर की है। ये जो तरीका होता है, इसी तरीके से पलायन रोका जा सकता है, विकास किया जा सकता है। तो बहुत सारे तौर और तरीके भारतीय जनता पार्टी के द्वारा अपनाए जा रहे हैं।
फिर आपके पास आएंगे, लेकिन कह रहे हैं कि तीन सीटें जो विधानसभा में जीती है वो Congress ने जीती है, तो आप अपने आप को कमजोर मान रहे हैं या क्या असर पड़ेगा उसका?
संभाग में 26 सीटों में हम 21 जीते हैं, चार पांच सीटें संभाग में हारे हैं।
टीकम लोकसभा की बात हो रही है।
नहीं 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 पड़ेगा, ये बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ेगा। लोकसभा चुनाव पिछली बार तीन लाख पैंसठ हजार जीते थे, इस बार लगभग छह लाख से अधिक से वोटों से ये लोकसभा चुनाव जीतेंगे। आप देखें।